So guys, आसकी वीड़ो हम बात करने वाले ही Vivo के T3 Lite डिवाइस के अंदर आपने फून के अंदर फून क्लोन सेटिंग का एकसे करेंगे वैसे तो आप क्लोन आपने देखा होगा बढ़ याप फून क्लोन सेटिंग की आती है जिसका हम एक्शल यूस बताएंगे क्या है और आपको इसे अपने फून के अंदर इस्तमाल कैसे करना है वो भी आपको बताते है Well guys, इस सटिंग का एकसेस करना है काफी एजी है इसे दो तरीकों से यूस कर सकती है पहला तो आप सर्च बटन बे अगर टाइप करेंगे फून क्लोन तो सेटिंग सीजल ही आ जाएगी अधरवाइस आपने करना क्या है स्कोल की की नीशी आना यहां सिस्टम सेटिंग का एक उप्सन होगा इसको प्रेस करना है इस तरीके से इसके अंदर अगर आप आएगे तो यहां पर देख सकते हो फोन क्लोन मिल जाता है इसको प्रेस करना इन दो ओफसन आपको दिख जाती है दोनों ओफसन का मैं एक्ष्वल में यूस बताता हूँ क्या होता है अगर कोई आपके पास डिवाई तो उसका डाटा नए डिवाईज में आपकर सकते हैं जैसे कि मैंने यहां पर इसको टॉप वाले को सलत करा लूट फोन को तो अब क्या होगा कि हमारे पास एक और फोन होगा उसके ओल्ड फोन का डाटा अगर ने फोन में करना है तो पहले इसको क्लिक करेंगे इसका एक QR-Code जरेट होगा तो सेकेंड वाले करोगे तो उसमें स्केनर आएगा तो उसको उटको स्केन करेंगा जो कॉंटेक्ट विडियो जो भी डॉकिमेंट्स हो गया होते हैं टोटल फाइल्स आपके दूसरे फोन में चले जाएगे जिस फोन को आप निव वाला उफ्सन सेलेट करोगे ऐसा नहीं कि नजा फोट यूज करो कोई भी भी वन योज करो डाटा ट्राशर करने का यह काफी बेस तरीका और आसानी के साथ आप डाटा कर सकते हो और कोई ओल्स जाएगा सकते हैं अगर आपने कुछ अपडेट करा नया डिवाइस तो उसका डाटा आप इस phone क्लोन की मदद से कर सकते हैं और बहुत ईजी है और कुछ लोगो यह भी होता कि अपके पास एक इस्टा डिवाइस है डैक कह सकते हो तो उस क्या करते हैं कि यह जो डाटा है दूसरे फोनों में भी रख सकते हैं क्लोन का मेंस के डूबलिकेट करके बना के रख सकते हो कोई issue नहीं है आपका जो data है इस phone में भी safe रहेगा और इस तरीके से phone clone को access कर सकते हैं